श्रीमद्भगवद्गीता के अध्याय आठ अक्षर ब्रह्म योग का श्लोक सत्ताईस देखते हैं। पहला चरण, न पे दो मात्रा है, नई ते नई ते। स के नीचे री की मात्रा, री से ऋषि वाली श्री श्री ती की मात्रा बड़ी है, नई ते श्रीति। पा, थ के ऊपर आधा र, पार, थ में अमिक्स करेंगे पार्थ। जा, न के साथ आधा न, पार्थ जानन। पहला चरण रिपीट, नैते श्रीति पार्थ जानन। सेकंड, योगी, गी की मात्रा बड़ी है, थोड़ा खींचना है, योगी। मुयति, ये सेम शब्द जैसे कल येते था, शुक्ल कृष्णे गति येते, ह आधा, वैसे ही मुँह मुँह, आप हिंदी में मुँह कैसे बोलते हैं? मुँह मुँह यति मुँह यति। क के साथ आधा श कश, च और न पूरे पूरे अक्षर दोनों में अमिक्स करेंगे, च न, कश च न। सेकंड चरण रिपीट, योगी मुह्यति कश्चन। पहला और दूसरा चरण साथ में, नैते श्रुति पार्थ जानन योगी मुह्यति कश्चन। तीसरा चरण, त के साथ आधा स है, तस्मात् नहीं बोलना, आधा स है तस, तस्मात्, माँ के साथ आधा त, तस्मात्। स वे के ऊपर जो मात्रा के साथ एक आधा र लगा हुआ है तो सर, वे, शु, सर्वेषु, कालेषु, तस्मात् सर्वेषु कालेषु। श षटकोण पे थोड़ा तेज बोलना है, सु कोई नहीं बोलना, काले सु या काले सु, कालेषु। चौथा चरण योग, ग में अमिक्स करेंगे, योग युक्तो, यु के साथ ये जो लिखा हुआ है उसका मतलब क्या हुआ, आधा क और त पूरा, त पूरे पर ओ की मात्रा लगाएंगे तो तो, युक्तो। भवा, जू के ऊपर आधे र की मात्रा, भवार, भवार जू, भवार्जु, न पूरा न में अमिक्स करेंगे, भवार्जुन, जू न नहीं बोलना, जू बड़ा नहीं है, जू छोटा है, भवार्जुन। चौथा चरण रिपीट, योग युक्तो भवार्जुन।
तीसरा और चौथा चरण साथ में, तस्मात् सर्वेषु कालेषु योग युक्तो भवार्जुन। इस श्लोक में एक बात ध्यान रखनी है, जब भी सर्वेषु कालेषु शब्द आया है, मैंने कुछ लोगों की गलती मिस्टेक मतलब देखी है, आप लोग सर्वेषु और कालेषु बोलते हैं। कालेषु में तो षटकोण वाला आ जाता है, लेकिन जो सर्वेषु का श है ना वो बराबर नहीं बैठता, इसलिए ध्यान रखना दोनों जगह पर श बोलना, ठीक है। श्लोक एक बार वापस, नैते स्मृति पार्थ जानन योगी मुह्यति कश्चन, तस्मात् सर्वेषु कालेषु योगयुक्तो भवार्जुन। अगेन, नैते स्मृति पार्थ जानन योगी मुह्यति कश्चन, तस्मात् सर्वेषु कालेषु योगयुक्तो भवार्जुन। श्लोक का अर्थ देखेंगे। नैते, न, नई, एते, इन दोनों, कौन कौन से दो मार्ग? जो शुक्ल और कृष्ण वाले बात हमने की है। स्मृति यानी मार्गों को, पार्थ, पार्थ अर्जुन का नाम, क्योंकि अर्जुन पृथा यानी कुंती के पुत्र हैं, इसलिए पार्थ। जानन जानने वाला, योगी योगी, मुह्यति, मुह्यति यानी मोहित होना। नैते में न शब्द हमने जोड़ा था तो उसका न और मुह्यति ये दोनों साथ में अर्थ होंगे। न यानी नहीं, मुह्यति यानी मोहित, इन दोनों को साथ में जोड़ा तो मोहित नहीं होता है। कश्चन कभी भी, कोई भी, तस्मात्, वैसे तस्मात् का अर्थ इसीलिए होता है सर्वेषु सभी, कालेषु समय में, योग युक्तो भवार्जुन, भवार्जुन इसमें भव धन अर्जुन दो शब्द जुड़े हैं, भव यानी होना और अर्जुन अर्जुन के लिए, योग युक्तो योग युक्त हो जाओ, इसलिए तुम सभी समय में क्या हो जाओ, योग युक्त हो जाओ। पूरा अर्थ क्या निकला? योग युक्त होने का मतलब क्या होता है कि आप चाहे कैसी भी कंडीशन हो, आपके अनुकूल हो प्रतिकूल हो, उस सब दोनों कंडीशन में आप सम रहो, न खुश होना न दुखी होना, वो समता की स्थिति है। फल की इच्छा नहीं होनी, मतलब जो परिस्थिति भगवान के द्वारा भेजी गई वो प्रसाद, वो चीज को यहाँ पर बताया गया योग युक्त। अब पूरा अर्थ क्या निकला?
ही पृथानंदन या ही अर्जुन, ही अर्जुन तो वैसे आगे भी भगवान यूज करेंगे, ही पृथानंदन, इन दोनों मार्गों में, मार्गों को जानने वाला कोई भी योगी मोहित नहीं होता है। इसीलिए ही अर्जुन हर समय पर क्या हो जाओ, योग युक्त हो जाओ। मतलब चाहे वो शुक्ल मार्ग से जाए चाहे वो कृष्ण मार्ग से जाए, इनको जो जान लेता है वो योगी कभी भी इनसे मोहित नहीं होता, क्योंकि उसकी स्थिति किसमें रहती है, समता में। और जब समता में स्थिति रहती है तो चाहे किसी की भी प्राप्ति हो, वो सब कार्य परमात्मा की प्रसन्नता के लिए ही करता है। किसी भी चीज में कामना नहीं, हमें स्वर्ग मिले या हमें वो मिले या ये मिले। आज भी जैसे महाराज जी ने अपने सत्संग में यही बात बोली कि हम हर समय केवल यही रखें कि हम जो भी काम कर रहे हैं उससे हमारी भगवान के चरणों में प्रीति हो जाए, तो बस वो और कुछ कामना नहीं करता, क्योंकि जो कामना करता है उसका जन्म मरण होता है। जब यहाँ पर कामना ही नहीं होगी तो फिर वापस क्या होगा, जो इसको जान जाएगा कि ये शुक्ल मार्ग है, ये कृष्ण मार्ग है, ठीक है ना, तो वो निष्काम हो जाएगा। और जब निष्काम हो जाएगा तो उसकी समता में स्थिति हो जाएगी, और समता में स्थिति होने वाला मनुष्य वापस जन्म मरण के चक्र में नहीं फंसता। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण नारायण।